Jharkhand हज कमेटी के अध्यक्ष और अल्पसंख्यक मंत्री हफीजुल हसन ने अब से ठीक थोड़ी देर पहले रांची के हज हाउस में आज बैठक किया और एक जानकारी दी कि जिस तरह से गो एयरवेज के विमान रांची से सीधे नहीं मिलेंगे, हज यात्रियों को kolkata जाकर के विमान वहां से मिलेगा। ऐसे में अब हज यात्रियों के लिए एक बेहद ही खुशखबरी है कि रांची से kolkata तक जाने के लिए ट्रेन के 2 बॉगी रिजर्व किए गए हैं और वो भी हज कमेटी के द्वारा उपलब्ध कराए जाएंगे। साथ ही kolkata स्टेशन से उनको हज हाउस तक ले जाने के लिए बस की भी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। तो जो hajj yatra पर जाने वाले लोग थे, जिनको काफ़ी टेंशन हो रही थी कि रांची से विमान की सीधी सुविधा नहीं मिल रही है और अपने खर्च से लगभग उनको kolkata तक पहुंचना पड़ता, तो अब उनके लिए बेहद ही अहम खबर अब से ठीक थोड़ी देर पहले आई है, जब हज कमेटी के अध्यक्ष और अल्पसंख्यक मंत्री हफीजुल हसन ने यह जानकारी दिया कि अब किसी भी तरह के खर्च निजी तौर पर नहीं उठाने पड़ेंगे, सभी खर्च जो है हज कमेटी उठाएगी। तो आइए और क्या कुछ कहा है इरफान अंसारी और मंत्री हफीजुल हसन ने, सुनते हैं।
अभी जो शेड्यूल आया है उसमें करीब रांची से जाने वाले
28 को हाँ ठीक है, और
503 हाजी साहब हैं, जिनका फ्लाइट 1 तारीख को 1/6/2023 है।
29 को ठीक है, हम निकल के बात करें मीटिंग से।
तो उसके लिए हम लोग यहाँ जो इच्छुक व्यक्ति हैं, जो हाजी साहब जाने चाहते हैं ट्रेन से, तो हम लोग सुविधा दे रहे हैं।
हाँ ठीक है।
2 कोच हम लोग यहाँ लगवा रहे हैं, वो 29 और 30 को लगेगा। उसके लिए बाज़ाब्ता फॉर्म हम लोग अनाउंसमेंट करेंगे कि आप लोग जो इच्छुक हैं वो इसमें फॉर्म भरें और उसी हिसाब से हम लोग
तो उन लोगों तक इन्फॉर्मेशन कैसे चीज़ें आप किस तरीके से उनसे कीजिएगा? कौन आपके ट्रेन जो बुक करा रहे हैं उससे जाएंगे कि खुद से की पर्सनल गाड़ी से जाएंगे?
अभी बोले ना कि हम लोग उनको टेलीफोन से, पेपर में, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से सारा समाचार वहाँ चल जाएगा और वो कंफर्म करेंगे हमको। पहले वो कंफर्म करेंगे, फॉर्म उसका आएगा, फॉर्म भरेंगे तो हम कंफर्म मान।
ये हज के इस बार जो है हम लोग मुकम्मल हम लोगों ने तैयारी कर ली है और दिन रात हम लोग बैठक कर रहे हैं। हमारे मंत्री जी भी काफ़ी गंभीर हैं, हमेशा इन्होंने सहयोग किया है हज कमेटी को और हर मीटिंग में वो आए और हम लोगों ने ब्रेकअप जो था, जो माहौल क्रिएट किया गया था, तो पहले था कि इमिग्रेशन पॉइंट जो था रांची को हम ही लड़कर लाए थे।
और फ्लाइट बिल्कुल तय था, लेकिन जब गो एयरवेज का जो फ्लाइट आप जानते होंगे, जब उसका फट्टा बैठ गया और दिवालेपन उसका जब निकल गया तो अल्टरनेट व्यवस्था क्या होगा, इसको लेकर हम लोगों ने बहुत सब जगह गए हम लोग, मांग किए कि कोई वैकल्पिक व्यवस्था कीजिए, लेकिन hajj yatra कोई पैसेंजर नहीं है, उसके लिए एक देश से दूसरे देश आप जा रहे हैं तो उसके लिए अलग व्यवस्था होती है, 6 महीना पहले से तैयारी की जाती है। अचानक अगर कोई क्लैप्स कर जाए और बोलेगा नहीं हमको जो हमारी मांग थी वही कीजिए, तो ये तो हम लोग के हाथ में नहीं था। कुछ लोग इस पर सवाल भी किए, लेकिन मुझे उन सवालों में नहीं जाना। अब हमारे जो चैलेंज है कि हम लोग जो 2800 लगभग हमारे जो हज यात्री है, अजमाइन है, उनको हम लोग कैसे बेहतर से बेहतर हम लोग सुविधा देकर अब हम लोग मक्का जद्दा उनको भेजने का प्रयास करें। इसको लेकर हम लोगों ने कल जो DRM है रांची के, उनसे हम लोगों ने वार्ता किया था कि अतिरिक्त बोगी हम लोग का आप दीजिए, तो उसका जो प्रोसेस है वो लोग हम लोग लगे हुए हैं। और हमें लगता है कि फ्लाइट शेड्यूल भी आ गया है इस बार, और लगभग 900 यात्री 1 तारीख को और 2 तारीख को जाएंगे, 3 तारीख को जाएंगे हमारे धनबाद वगैरह से लोग जाएंगे, फिर 3 दिन ब्रेकअप है, 6, 7, 8 फिर है। तो जो तैयारी की जानी चाहिए था, हम लोगों ने सारे जो हज में जा रहे हैं, चाहे वो सभी हाजियों के लिए हम लोगों ने कई जगह हर ज़िलों में हम लोगों ने कैंप लगवाया, हम लोगों ने वैक्सीनेशन कार्यक्रम, वैक्सीन दिया उनको, हम लोगों ने ट्रेनिंग दिया, हम लोगों ने सब कुछ बताया कि बिल्कुल आपको विचलित नहीं होना है, वो दूसरा कंट्री है, वहाँ जाइएगा तो वहाँ का माहौल अलग है। तो सारी हम लोगों ने मुकम्मल मैं कह सकता हूँ कि पूरी तैयारी हम लोग कर ली है। और कुछ काम कीजिएगा तो कुछ समस्याएं आती है, और उसी समस्याओं को हम लोग निदान निकालने के लिए, हल निकालने के लिए सभी मेंबर्स, सभी पूरे विभाग के लोग लगे हैं। और मैं फिर से कहूँगा कि हज की जो है ये इबादत की है, ठीक है, और लोग इबादत करने के लिए जाते हैं। हमें याद है कि जब मुंबई से लोग जाते थे हज करने के लिए, क्या जनाब, तो 3-3 महीना लग जाते थे, कितना कष्ट होता था, वो फिर भी लोग झेल लेते थे। तो सब देखने वाला ऊपर वाला है। हम कहेंगे कि अगर हम लोग को पूरा प्रयास होगा कि हम लोग सही सलामत हम लोग भेजें और सही सलामत हम लोग अपने हाजियों को वापस लाएं, इसकी तैयारी हम लोग कर लिए हैं लगभग। और अगर वैसे लोग जो सोशल मीडिया में या मीडिया में कुछ कहते हैं तो उनकी बातों में बिल्कुल नहीं आए। मैं ऐलान कर रहा हूँ, कोई जानकारी लेना है हमारा ऑफिस खुला है, हमारे मंत्री जी का मोबाइल खुला है, हमारे सभी मेंबर्स का मोबाइल खुला है, चेयरमैन का भी मोबाइल खुला है। कोई डाउट हो, कहीं कोई अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो बेझिझक आप हम लोग से संपर्क कीजिए।